Hey everyone, welcome back to my channel और आज मैं आपके साथ शेयर कर रहाओ आलू ब्रेड रोल की रेसिपी जिसे बनाना बहुती ज़ादा आसान है और खाने में तो बहुत टेस्टी लगते है यह रोल तो आलू ब्रेड रोल बनाने के लिए मैंने आपे ने एक पैन रखा है और उसमें मैं आड कर रहाओ दो चमच ओईल जैसे ओईल गरम हो जाता है इसमें मैं आड कर रहाओ एक चमच जीरा और जीरा क्रैकल होने के बाद इसमें मैं आड कर रहाओ चार से पाच हरी मिर्च की पेस्ट तो हरी मिर्च की पेस्ट की जगह आप हरी मिर्च को काटके भी डाल सकते हो अभी हमने इसे अच्छी तरके से भून लेंगे एक से दो मिनिट के लिए लो फ्लेम पर जो भी हरी मिर्च का कच्छा पने न वो खतम हो जाने तक उसके बाद मैंने आपे आड़ किया है एक चमच अधरक लसन का पेस्ट इसे भी हमने भून लेंगे कुछ 30 सेकन के लिए लो फ्लेम पर उसके बाद मैंने आपे आड़ की है एक चोताई चमच हल्दी पाउडर और आदा चमच नमक तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हो अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे हम एक बार इससे उसके बाद मैंने आपे लिए है कुछ एक चोताई कप हरे मटर जिसे मैंने बॉइल कर लिया था आप चाहो तो नहीं आप फ्रोजन मटर का भी इस्तमाल कर सकते हो और दो आलू को न मैंने बॉइल करके मैश कर लिया था वो भी हम इसमें अड़ कर देंगे इसके उपर से नहीं फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया अड़ कर रहा हूँ अभी हमने इसे तीन से चार मिनिट अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे मीडियम फ्लेम पर तो जैसे के आप देख रहो मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है तो आलू की चटनिया भी रेडी हो चुकी है तो अभी हम गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे तो यहाँ पर न मैंने एक bread का slice ले लिया है और bread के जो brown corners होते न उसे हम cut कर देंगे तो यहाँ पर न मैंने bread के corners को cut कर दिया है तो दूसरी तरफ हम क्या करेंगे एक plate में पानी ले लेंगे और जो bread है उसको पानी में डुबाएंगे अल्टी पल्टी करके और तुरंथ निकाल देंगे ज्यादा देर तक हमें इसे पानी में नहीं रखना है bread के slice को अल्टी पल्टी करना है और तुरंथ निकाल देना है और अच्छी तरीके से प्रेस कर देना है जो भी bread में पानी होगा न वो अच्छी तरीके से remove होना चाहिए और ज्यादा जोर से भी press मत कीजिएगा ने तो bread तूट सकता है तो अच्छी तरीके से press करने के बाद न हम इसमें एक चमच के करीब आलू की चटनी रख देंगे और अच्छी तरीके से इसे close कर देंगे चारो साइड से तो अच्छी तरीके से आपको इसे close कर देना है और हातों से इसे एक shape दे देना है तो जैसे कि आप देख रहे हो तो यहाँ पर मैंने सारे आलू bread के roll को तयार कर लिया है तो दूसरी दरफ मैंने medium flame पर oil को गरम होने के लिए रख दियाता और जैसे oil गरम हो जाता है जो roll हमने बना के रखे आलू और bread के उन roll को हम कड़ाई में डाल देंगे तो यहाँ पर मैंने कुछ 6-7 roll को डाल दिया है कड़ाई में अब हम इसे fry कर लेंगे अच्छी तरीके से medium flame पर हमें इसे low flame पर या high flame पर fry नहीं करना है medium flame पर fry कर लेना है अच्छी तरीके से golden brown होने तक तो कुछ आपको 7-8 मिनिट का समय लग जाएगा इसे fry करने के लिए तो fry होने के बाद मैं roll को एक tissue paper में निकाल देता हूँ जो भी extra oil होगा वो निकल जाएगा तो आलू bread roll के recipe तयार है आपको कैसी लगी है recipe मुझे comment करके ज़रूर बताईए अभी मैं आपको नहीं से तोड़ के दिखाता हूँ इसके अंदर का look दिखने में बहुत ज़्यादा tempting दिखते है ये roll और खाने में तो बहुत ज़्यादा yummy लगते है इस रमजान में आप इस roll को ज़रू try कीजिए इफतारी के लिए आपको और आपके family को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे ये roll और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को like करो, share करो, comment करो और subscribe करो मेरे channel को bell icon को भी press कर दीजेगा जिससे आने वाले हर वीडियो की notification आपको मिलेगी तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ